Hello members, welcome back to own channel StockMarket Funda में। अब देखो आईआरडीए का स्टॉक 20% की अपर सर्किट मारी है। आज अगर आप देखोगे डेफिनेटली आप लोगों को आज बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे, ठीक है भाई। यहाँ पे आईआरडीए कितना और जाएगा, 95, 120, 150, 200, लेकिन देखो एसएमएफ ने पहले ही बोला था कि ये 85 जाएगा, ठीक है। देखो डेफिनेटली डिटेल में बताऊंगा क्या है, कितना और जा सकता है, और एसएमएफ जितनी बेस्ट एनालिसिस आपको मार्केट में कोई नहीं बताऊंगा, ये इसका मैं प्रूफ वापस दूंगा आपको आज ही के वीडियो के अंदर। क्लियर? फिर कोई डाउट रहता है डेफिनेटली कमेंट कर देना। क्लियर? देखो एक और पॉइंट बताना चाहूंगा, डेफिनेटली फोकस कर लेना। यस्टरडे मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको पटेल इंजीनियरिंग का स्टॉक बताया था। आज पटेल इंजीनियरिंग का स्टॉक 10% ऊपर है, सी, ठीक है। विश्वास नहीं है तो आप सर्च कर लेना। क्लियर? और बात करते हैं आईआरडीए के अंदर। अब देखो मैंने आईआरडीए का वीडियो 9 दिन पहले भी बनाया था। एज अ डिस्क्लेमर मेरे पास, अ, आई-, आईपीओ से मुझे लगा था, ठीक है। अब सेकेंड डे को जब ये स्टॉक ने यहां पे प्रॉफिट बुकिंग की थी तो मैंने भी प्रॉफिट बुकिंग कर ली थी, ठीक है। लेकिन मुझे बहुत ज्यादा पछतावा है क्योंकि मैं अपनी एनालिसिस को यहां पे बोला था कि भाई मैं 4 दिन में एंट्री करूंगा और मैं भूल गया और ये स्टॉक भाग गया। अब देखो समझो बात को, पहले यहां पे बता देता हूं कि हुआ क्या है। ये मैं यहां पे वीडियो आपके लिए ओपन करता हूं, उसके बाद मैं आपको डिटेल बताऊंगा। और देखो सिर्फ 1 मिनट है, सुन लो, I am sure आपकी लाइफ चेंज हो सकती है। सुन लो पहले। टाटा टेक जितना फॉल नहीं हुआ, ना ही गांधार ऑयल जितना फॉल हुआ, जो क्लियर बता रहा है कि बड़े प्लेयर्स इसको अभी के लिए बेचना नहीं चाहते। जिन लोगों ने बेचा है वो बेच के निकल गए, प्रॉफिट बुकिंग कर ली। अब ये क्या करेगा, 3-4 दिन यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगा एक रेंज के अंदर और ये फिर बूम कर लेगा, ठीक है। अब आपको कंफर्मेशन कब मिलेगा कि भाई ये टाइम स्पेंड करेगा और, और फॉल नहीं करेगा, तो ये 2 दिन के अंदर, अगले 2 दिन के अंदर अगर ये 60 का लेवल नहीं तोड़ता है, यहाँ पे एक बेस क्रिएट करता है, आप ये समझ लें कि भाई ये और नीचे नहीं जाने वाला। अगर ये कल या मंडे को 60 को ब्रेक कर देता है तो फिर ये गए नीचे, ठीक है। और ये 2 दिन तो टाइम स्पेंड करेगा ही। अगर इसको 85 तक जाना है आईआरडीए को, एट बोल सकते हैं 75 या 80 या 85 अगर जाना है, मैं नहीं बोलूंगा जाएगा, लेकिन अगर जाना है तो ये यहाँ पे टाइम 2-3 दिन स्पेंड करेगा, फिर बूम कर लेगा, ठीक है, बहुत जल्दी बूम कर लेगा। तो 2 दिन यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगा, तो ये फोकस करना वॉच लिस्ट पे। सी मेंबर्स, क्लियर बोला था कि स्टॉक अगर 80 85 को क्रॉस करना है तो वो 60 के नीचे नहीं आएगा। 4 दिन कंसोलिडेट करेगा, जैसे कि बोलते हैं ना प्रॉफिट बुकिंग, ठीक है। देखो स्टॉक में जैसे लिस्ट हुआ कोई ना कोई प्रॉफिट बुकिंग जरूर करेगा, मैंने भी की। तो यहां पे जो पॉज कैंडल बनी मैंने की, बहुत सारे लोगों ने की डेफिनेटली। लेकिन जिस तरह से ये स्टॉक ने दूसरे जितने भी आईपीओज आए थे, जैसे कि टाटा टेक 7-7% क्रैश हुए थे, ठीक है, उस दिन गांधार ऑयल भी क्रैश हुआ था, फेयर, फेयर जो स्टॉक था वो 10% के लोअर सर्किट मारा था, लेकिन ये बंदा, ये बंदे ने लोअर सर्किट नहीं मारे, सिर्फ 3% नीचे था और ये प्रीवियस डे का भी लो ब्रेक नहीं किया। ये मुझे क्लियर अंदाजा आ चुका था कि भाई ये 60 को नहीं तोड़ेगा, ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि भाई मैक्सिमम टू मैक्सिमम 3-4 दिन कंसोलिडेट करेगा एक ही रेंज में और फिर बूम कर लेगा। और अगर इसको 80-85 जाना है, टाइम नहीं लेगा, सीधा भाग ही जाएगा, सीधा फट जाएगा ये स्टॉक।
ठीक है, I am sure आपको बताया था कैसे कंसोलिडेट करेगा फिर बूम कर लेगा। तो भाई इतनी बेस्ट एनालिसिस मार्केट में मुझे नहीं लगता कोई बनाएगा। ठीक है, आप जाके डेफिनेटली ये वीडियो देख लेना, आपको यहाँ पे आइडिया हमारे चैनल में सर्च करना, 9 दिन पहले का वीडियो है और जरूर पसंद आएगा। एंड देखो I am sure आपको अभी लोग बना के वीडियो बना के समझाएंगे कि भाई ये अच्छा है वो अच्छा है, ठीक है। तो पहले आपको कोई नहीं बताएगा। एंड सी, मैं हमेशा आपको सही नॉलेज प्रोवाइड करता हूँ कि टाटा टेक ओवरबॉट हो चुका है, गांधार ऑयल जब नीचे गया था तभी यहाँ पे ऊपर बोला था कि ऊपर ओवरबॉट हो चुका है, तो मैं आपको स्टार्टिंग से बताता रहता हूँ। तो अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर लेना StockMarket Funda को। ओके, पॉइंट पे आ जाते हैं। अब देखो ये भागा क्यों है, I am sure आप लोगों ने न्यूज सुनी होगी भाई सर न्यूज की वजह से भागा, आपके एनालिसिस नहीं। नहीं मेरे भाई, बड़े प्लेयर्स को मैं हमेशा बोलता हूँ हमारे व्यूअर्स को, ठीक है, कि भाई बड़े प्लेयर्स को सब कुछ पता होता है कि कंपनी के अंदर क्या चल रहा है, क्या डेवलपमेंट चल रही है, ठीक है। अगर नहीं पता होता तो आप ये समझो जैसे ही दूसरे स्टॉक गिरे थे ये भी गिर जाता, ठीक है, ये भी ओवरबॉट लिस्ट हुआ था, क्लियर। और ये पीयर कंपैरिजन से ज्यादा ओवर वैल्यूड है, ठीक है। ये क्यों नहीं गिरा तो कि क्लियर कट यहाँ पे पता चल रहा था कि यहाँ पे मार्केट में बड़े प्लेयर्स और इंटरेस्टेड है, ठीक है। अब यहाँ पे डेवलपमेंट क्या है सुन लो पहले। डेवलपमेंट ये है कि यहाँ पे इनका रिटेल डिवीजन का यहाँ पे लॉन्च होता हुआ दिखाई दिया है। ये लोग लोन प्रोवाइड करते हैं, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, ठीक है। तो हुआ क्या है, इन लोगों ने यहाँ पे रिटेल सेगमेंट में यहाँ पे लोन डिवीजन, अ, स्टार्ट किया है कि भाई यहाँ पे वहां पे हम लोग लोन फॉरवर्ड करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं टारगेट करते हुए दिखाई दी है प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा, ठीक है, आप डेफिनेटली देख सकते हैं। अ, rooftop solar projects, other projects को यहाँ पे ये कंपनी फाइनेंस करती हुई दिख-, अ, दिखाई दे सकती है, यहाँ पे लोन्स प्रोवाइड करते हुए दिखाई दे सकती है। काफी अच्छा बिजनेस है और ये न्यूज आपको आती हुई दिखाई दी करीब करीब 2:30 बजे, लेकिन ये स्टॉक पहले सर्किट मार चुका था, ठीक है। तो बस सिंपल एज that, stock को भागना था और एक न्यूज रख दी बड़े प्लेयर्स ने और स्टॉक भाग गया, क्लियर। अब आगे क्या हो सकता है, अब देखो सुन लो पहले। अब स्टॉक 85 तो जा चुका है, अब स्टॉक का अगला रेजिस्टेंस हो जाता है वो है 95 99 का लेवल। कितना? 95 99। क्योंकि देखो 100 एक साइकोलॉजिकल लेवल है, इतना जल्दी 100 लेवल ब्रेक करना थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है स्टॉक के लिए। और अगर मान लो ब्रेक हो भी जाता है, मान लो 103 चला जाता है या 104 चला जाता है, तो स्टॉक में हो सकता है क्लोजिंग बेसिस पे इसके ऊपर क्लोजिंग ना दे 100 के ऊपर, ये टच करके फॉल कर जाए। आप बोलें कि सर 100 क्रॉस कर गया, अब एंट्री करूं, भाई इसको टच करके भी गिर सकता है। तो डे एंड बोलते हैं ना, एंड ऑफ द डे 3 बजे हम लोग यहाँ पे वेट एंड वॉच करना पड़ेगा कि ये लेवल क्रॉस करता है कि नहीं। आई बात समझ में? तो शॉर्ट एंड सिंपल में मोमेंटम अच्छी है, स्टॉक ऊपर जाने का दमखम रख सकता है। स्टॉक में भी कल गैप अप ओपन हो सकता है, मे बी डायरेक्ट 90, 95 पे ओपन होता हुआ आपको ये स्टॉक दिखाई दे सकता है। अब अगला पॉइंट आ जाता है, देखो बड़े प्लेयर्स भी जानते हैं, एनालिसिस की बात करना चाहूंगा, बड़े प्लेयर्स भी जानते हैं कि ये स्टॉक आईआरडी का पीयर कंपैरिजन से पीएफसी आरईसी से ओवर वैल्यूड है, ठीक है, लेकिन इनका बिजनेस स्ट्रॉन्ग चल रहा है तो भाई ये भागता हुआ दिखाई दिया है, कंपनी एक्सपांड करते हुए दिखाई दी है। देखो ये सब एक सच में बोलूं तो दोगलापन है, मार्केट में पता नहीं बड़े प्लेयर्स क्या करते हैं, रिटेल इन्वेस्टर को बिल्कुल भी पता नहीं होता, ठीक है, वो किस तरह से स्टॉक को मैनिपुलेट करवाते हैं। और बड़े प्लेयर्स क्या करते हैं, रिटेल इन्वेस्टर को ऊपर के लेवल से फंसा देते हैं और बाद में वो लोग प्रॉफिट बुक करके चले जाते हैं।
ठीक है, और तीन साल चार साल के लिए फंसा देते हैं, और क्या कहते हैं वो लोग अलग जगह से पैसे कमा लेते हैं दूसरे स्टॉक से, ठीक है। तो पॉइंट मेरा वन शॉट में यही है कि स्टॉक डेफिनेटली ओवरबॉट है, बस आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का सोचना चाहिए। अगर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट तो स्टॉक को बाय बाय टाटा कर देना है, ठीक है। लेकिन अगर हिट नहीं हुआ तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होल्ड करके यहाँ पे जितना ऊपर जाए जाने देना है स्टॉक को। क्लियर। अगला पॉइंट, क्या फ्रेश एंट्री पॉसिबल है? भाई मुझे तो रिस्की लगता है। ये आज जैसे दस बीस परसेंट की सर्किट मारी की एंट्री पॉसिबल थी, ठीक है, लेकिन अभी के लिए कल स्टॉक गैप अप ओपन होगा, कल की क्लोजिंग मायने करती है। अब मान लो कल ये स्टॉक सात परसेंट ऊपर चला गया, ठीक है, लेकिन एंड ऑफ द डे ये स्टॉक माइनस में क्लोज दिया, तो आप ये समझो कि स्टॉक की मोमेंटम शॉर्ट टर्म के लिए खत्म। लेकिन अगर ये स्टॉक शॉर्ट टर्म में क्लोजिंग पॉजिटिव दी, सात परसेंट की मोमेंटम मान लो कि सात परसेंट मिनिमम की क्लोजिंग दी, तो चांसेस है वापस ये स्टॉक ऊपर जा सकता है, मे बी शायद हो गया हंड्रेड को भी क्रॉस कर सकता है। आई बात समझ में? तो शॉर्ट एंड सिंपल में अगर कोई पूछे लॉन्ग टर्म के लिए कैसा है, अच्छा स्टॉक है, लेकिन मेरे भाई एक बोलते हैं ना वैल्यूएशन भी इंपॉर्टेंट मायने करती है, तो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक है, थोड़ा ओवर वैल्यूड है। अगर आपको लगता है कि लॉन्ग टर्म के लिए ट्राई करना है, सोच सकते हैं, डेफिनेटली फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले सकते हैं। लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा, बल्क में ट्राई मत करना, क्योंकि बल्क में ट्राई काफी लोगों ने किया है, लेकिन बाद में ऊपर के लेवल से फंस जाते हैं। बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं मार्केट में, ठीक है, तो ये काफी रिस्की हो सकते हैं बल्क में कुछ भी करना अभी के लिए, स्पेशली ऐसे भागे हुए स्टॉक को, क्योंकि इसकी फेयर वैल्यू 35 से 40 की थी, अभी 85 पे है। अब मार्केट बुल रन पे है तो भाई ये भी बुल रन पे है, लेकिन मार्केट क्रैश होगा तो भाई ऐसी ओवर वैल्यू स्टॉक इतने गिरेंगे, इतने गिरेंगे, इतने गिरेंगे कि भाई आप शेयर मार्केट को बाय बाय कर दोगे, और ये एसएमएफ का चैलेंज है, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, थोड़ा कॉशियस रहना है आप लोगों को। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, और अगर पूछे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या हो सकता है, तो आप ये समझो 78 अप्रोक्सीमेटली, इसका हाफ प्राइस के जस्ट नीचे वो एक सपोर्ट होना चाहिए, क्योंकि ये एक सपोर्ट टूटा तो प्रॉब्लम, तो चांसेस तो नहीं है ब्रेक करेगा, यहाँ पे कल गैप अप ओपन हो सकता है, ठीक है। आई बात समझ में? तो होप आज का वीडियो क्लियर था, आपको समझाने के लिए पूरी की पूरी मैंने मेहनत की है। और अगर डाउट रहता है इसका पीयर कंपैरिजन देख लेना, आई एम श्योर आप लोग समझ जाएंगे, ठीक है। एंड टेलीग्राम में नहीं है, जाके जुड़ेगा, सर्च करना है my StockMarket Funda Telegram channel के अंदर। मैं यहाँ पे निफ्टी के लाइव मार्केट में सपोर्ट रेजिस्टेंस बता देता हूँ, ताकि कोई सीखना चाहता है तो डेफिनेटली हमारे लेवल्स को देख के फोकस करके सीख सकता है, ठीक है। एंड अगर आपको Demat अकाउंट ओपन करना है, हमारे whatsapp group को ज्वाइन करना है, हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं, एंजल, Upstox, Paytm, किसी में भी एक में, और इसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।